नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा आज मध्य प्रदेश में है। यात्रा राजस्थान के धौलपुर जिले से मध्य प्रदेश के मुरैना जिले में प्रवेश करेगी। राहुल गांधी की यात्रा को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने तैयारियां पूरी कर ली हैं। लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी की इस यात्रा के माध्यम से एकजुटता का मैसेज भी दिया जा रहा है। राहुल गांधी की यात्रा को लेकर प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने ग्वालियर चंबल का दौरा किया है। राहुल गांधी की यात्रा में कमलनाथ और दिग्विजय भी शामिल होंगे। मध्य प्रदेश कांग्रेस नेता के के मिश्रा ने कहा कि यात्रा शाम को ग्वालियर पहुंचेगी, जिसके बाद राहुल एक रोड शो भी करते हुए नजर आएंगे। उन्होंने कहा कि राहुल का हजीरा में एक जनसभा को संबोधित करने का भी कार्यक्रम देखा जाएगा। आपको ये भी बता दें कि राहुल गांधी यहां पर मुरैना यहां पर पहुंचेंगे और ये कहा जा रहा है कि अपने पुराने दोस्त के गढ़ में, यानी कि हाल ही की बात करें तो केंद्रीय जो केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia के गढ़ में राहुल गांधी का दौरा देखा जाएगा। ऐसे में ये कहा जा रहा है कि राहुल गांधी जिस राज्य में पहुंच रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के नाराज कार्यकर्ता, नाराज विधायक और नाराज सांसद यहां पर राहुल गांधी का स्वागत करने के लिए, राहुल गांधी का समर्थन करने के लिए जुटते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि मध्य प्रदेश एक ऐसा राज्य है जहां पर भारतीय जनता पार्टी का समीकरण बिगड़ सकता है। इतना ही नहीं, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जो अभी तक अपने कदमों के माध्यम से ये दिखा रहे थे कि वो भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हैं, वो ये दिखा रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी से जल्द ही किनारा करते हुए नजर आएंगे, तो वही शिवराज सिंह चौहान हो सकता है कि राहुल गांधी का स्वागत करने पहुंचे, राहुल गांधी से मुलाकात करते हुए नजर आए। राहुल गांधी की यात्रा में शिवराज सिंह चौहान देखे जा सकते हैं, इस बात के मायने निकाले जा रहे हैं, सूत्रों के हवाले से ये कहा जा रहा है। लेकिन कितनी सच्चाई है और कितना अफसाना है, ये तो राहुल गांधी की यात्रा के दौरान ही पता चलेगा।